नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। चलिए शुरुआत करते हैं, ध्यान दीजिएगा, वीडियो को कंप्लीट देखना है। पहला प्रश्न देखिए, देखिए मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है, प्रति एकड़ दस हज़ार रुपये तक की आमदनी होने की संभावना है, ये गलत है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पचास हज़ार रुपये तक की जो है आमदनी होने की संभावना है। चलिए डिटेल से देखिएगा, ध्यान दीजिए। देखिए कि 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने वृक्ष संपदा योजना की जो है शुरुआत की है, ध्यान दीजिएगा। और ये देश में पहली बार है जब बड़े पैमाने पर सभी वर्ग के किसानों की पड़त भूमि पर वाणिज्यिक पौधों का जो है वृक्षारोपण किया जाएगा, ध्यान दीजिएगा। राज्य के सभी 33 जिलों में दोस्तों 23,600 किसानों द्वारा 36,230 एकड़ भूमि पर वाणिज्यिक वृक्षारोपण प्रारंभ किया जाएगा, याद रखना है। और ध्यान देना है कि देश में पहली बार दोस्तों चिन्हित प्रजातियों के वृक्षों की जो है निर्धारित न्यूनतम क्रय मूल्य पर खरीदी किया जाएगा राज्य सरकार के द्वारा। और इस योजना के तहत पाँच वर्षों में एक दशमलव अस्सी लाख एकड़ में वाणिज्यिक पौधों का जो है रोपण करने का लक्ष्य रखा गया है और इससे काष्ठ आधारित उद्योगों को बढ़ावा मिलेगा। किसानों को दोस्तों प्रति वर्ष है ना प्रति एकड़ पचास हज़ार रुपये तक की जो है आमदनी होने की संभावना है। याद रखना है कि पाँच सालों में किसानों की जो है खाली पड़ी ज़मीनों पर है ना, याद रखना है पंद्रह करोड़ जो है पौधे लगाए जाएंगे, ध्यान दीजिएगा। और इसके अतिरिक्त कार्बन है ना, कार्बन क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी किसानों को अतिरिक्त आय होगी। ओके, तो ये सब है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए केसर ए हिंद दरवाज़ा निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर देखिएगा, पिक देख के पहचान जाइए, ऑप्शन नंबर आपका बी सही है दोस्तों, रायपुर। ध्यान देना है रायपुर। तो ध्यान देना है दोस्तों कि रायपुर में जय स्तंभ चौक स्थित रवि भवन का जो है मुख्य द्वार केसर ए हिंद कहलाता है। और 1877 में ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को दोस्तों भारत की साम्राज्ञी जो है घोषित किया गया और उन्हें केसर ए हिंद की उपाधि से नवाजा गया। और उनके सम्मान में दोस्तों प्रतीक चिन्ह के तौर पर राजा देखिए रायपुर के जो है राजाओं ने मिलकर कंक्रीट का एक विशालकाय दरवाज़ा बनवाया जिसका नाम केसर ए हिंद रखा गया। ओके, ध्यान दीजिएगा, नॉलेज के लिए है, पूछ सकता है कभी भी। ये है अगला प्रश्न। देखिए कपिलेश्वर मंदिर समूह किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर ऑप्शन है दिया गया है, देखिए करेक्ट जो आंसर है, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, बालोद। ओके, ध्यान देना है बालोद। चलिए डिटेल से देखिएगा। देखिए कि बालोद जिले में दोस्तों दल्ली चौक पर है ना, दल्ली चौक से दाई ओर कपिलेश्वर मंदिर समूह है, ध्यान देना है। और यह स्थान धार्मिक महत्व के साथ दोस्तों पुरातात्विक दृष्टि से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है।
और समूह में, मंदिर समूह में दोस्तों शिव, गणेश, हनुमान जी, दुर्गा जी, राम जानकी जी और राधा कृष्ण जी को जो समर्पित छह प्राचीन मंदिर है। याद रखना है कि यहाँ स्थित भगवान शिव का जो है मंदिर है ना जलकुंड के किनारे स्थित है और ये जलकुंड जो है कभी सूखता नहीं है दोस्तों, ठीक है। और इसके दोनों तरफ विशाल चतुर्भुजी गणेश प्रतिमाएं स्थापित है। ध्यान देना है कि शिवलिंग और गणेश की जो है मूर्तियाँ ग्यारहवीं शताब्दी की मानी जाती है। ध्यान दीजिएगा। देखिए कि नागवंशी राजाओं के समय दोस्तों तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी में मंदिर के शिखर पर नागों का अंकन हुआ था और मंदिर का शिखर जो है पीढ़ा देवल शैली में बना है और सभी जो मंदिर है पूर्वामुखी है। ओके, तो ध्यान देना है ये सबको। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ये है देखिए हाल ही में चर्चित कूटन जलप्रपात यह किस जिले में स्थित है? तो कूटन जलप्रपात पूछा गया है, देख लीजिएगा ऑप्शन दिया गया है। सही जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी है बलौदा बाजार। ध्यान दीजिएगा बलौदा बाजार। तो याद रखना है दोस्तों कि कूटन जलप्रपात बलौदा बाजार जिले में स्थित है और यह कसडोल से मात्र आठ किलोमीटर की दूरी पर सिरपुर मार्ग पर बोरसी गांव में स्थित है। इसे कूटन नाला जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तो ध्यान देना है, पूछ सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, यह है, ध्यान दीजिएगा। देखिए इक्कीसवीं अखिल भारतीय अंतर कृषि विश्वविद्यालय युवा सांस्कृतिक महोत्सव में छत्तीसगढ़ के कृषि विश्वविद्यालय ने कौन सा पदक हासिल किया है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है स्वर्ण। ध्यान दीजिएगा स्वर्ण। तो याद रखना है दोस्तों कि इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर के विद्यार्थियों ने भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा बेंगलोर में आयोजित इक्कीसवीं अखिल भारतीय अंतर कृषि विश्वविद्यालय युवा सांस्कृतिक महोत्सव मतलब एग्री यूनिफेस्ट में देखिए लोक नृत्य प्रतियोगिता में प्रथम स्थान हासिल कर स्वर्ण पदक हासिल किया है। और महोत्सव में इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों की जो है इक्कीस सदस्यीय जो दल है भाग लिया था। और ध्यान देना है दोस्तों कि वही है कि छत्तीसगढ़ के लोकप्रिय पारंपरिक पंथी नृत्य दोस्तों प्रस्तुत किया गया था, याद रखना है। और इस महोत्सव में देश भर के दोस्तों पैंसठ कृषि विश्वविद्यालय की टीमों ने है ना भाग लिया, शामिल हुई थी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, ध्यान दीजिए। देखिए कुदरगढ़ महोत्सव 2023 का आयोजन किस जिले में किया जाएगा? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है सूरजपुर। ध्यान दीजिएगा सूरजपुर। चलिए ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा कि सूरजपुर जिले में दोस्तों कुदरगढ़ महोत्सव 2023 का आयोजन 26 मार्च से 28 मार्च 2023 तक किया जाएगा, याद रखिएगा। और कुदरगढ़ में दोस्तों माँ बागेश्वरी धाम स्थित है और इसे कुदरगढ़ी धाम के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ जो है माँ की मूर्ति हज़ारों फीट ऊपर पहाड़ पर स्थित है और यहाँ तक पहुँचने के लिए 700 सीढ़ियों की जो है चढ़ाई करनी पड़ती है। ध्यान दीजिएगा माँ बागेश्वरी धाम है ना, कुदरगढ़ी धाम, कुदरगढ़ महोत्सव, तो ये सभी सूरजपुर जिला। ओके, ध्यान दीजिएगा। चलिए।
देखिए, किस जिले के जिला अस्पताल प्रदेश का पहला जिला अस्पताल है जहां छः करोड़ उनचास लाख की लागत से एमआरआई मशीन स्थापित की गई है? यहाँ पर ऑप्शन है, देखिएगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है कांकेर। ध्यान दीजिएगा, कांकेर ध्यान देना है। देखिए, मांझिनगढ़ पर्यटन स्थल किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन दिया गया है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है कोंडागांव। ध्यान दीजिएगा, कोंडागांव। चलिए देखिए, किस जिले के कृषि कॉलेज में अनुसंधान केंद्र के वैज्ञानिकों ने मिलेट अलसी के डंठल के रेशों को गूंथ कर कपड़ा बना रहे हैं? यहाँ पर देखिएगा, है ना, करेक्ट आंसर है, देखिएगा सही जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी है बेमेतरा। ध्यान दीजिएगा, बेमेतरा। देखिए, किस जिले में चौहत्तर किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन के बीच हाथियों के लिए ओवरब्रिज व अंडरपास बनाए गए हैं? तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन दिया गया है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है रायगढ़। ध्यान देना है रायगढ़। बीपीसीएल के चेयरमैन व प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन दिया गया है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है जी कृष्ण कुमार। ध्यान दीजिएगा, जी कृष्ण कुमार। देखिए, किसने इंडियन वेल्स मास्टर्स का सिंगल्स का टाइटल जीत लिया है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है कार्लोस अल्कराज। ध्यान देना है कार्लोस अल्कराज। ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, इस प्रश्न का जवाब आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। Shri Dhanvantari generic medical stores योजना के तहत अब तक कितने मेडिकल स्टोर संचालित है? यहाँ पर ऑप्शन है, देखिएगा, और इसका जवाब आप लोग कमेंट्स में दीजिएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। इसका जो पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम चैनल से Download कर सकते हो दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। और आपका जो सपोर्ट मिल रहा है इसके लिए धन्यवाद। इसको अधिक से अधिक शेयर किया कीजिए, शुक्रिया दोस्तों। और चैनल में अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, शुक्रिया।